इस देश के अंदर तीन एको सिस्टम है जिनको हमको तोड़ना पड़ेगा तीन पारी तंत्र ऐसे हैं जिनको तोड़ना पड़ेगा और वह अपने तंत्र को ही करना पड़ेगा हम जो लाना चाहते हैं वो कोई ऐसी तीज नहीं है जो मालूम नहीं है आज सब को चर्चा होती है आरे इंबोजन ठोड़ी है दोस्तों चुकी है हर आधार पर लेकिन प्रचलन में कोई है जीतनी बाते चलती है वो सब बहुत प्रचलन में कारण क्या है इस देश के अंदर ए एको सिस्टम में है references का narrative का और डिसकॉर्स का मैं हमेशा कहता हूं कि आप references डूडने चलते हैं तो references कौन से मिलते हैं कभी वड़े इस देश के अंदर ऐसे लोग है हम बिना reference के बात नहीं करते हैं हम तो अज़ां नहीं करते हैं हम भाशान नहीं देते हैं लेकिन selective references are not called references मैंने कुछ references को select कर लिया उसको मैं फापित किये हूँ उन्ही को मैं reference मानता हूँ वो reference नहीं होते है वो selective references तक जाने की शंता नहीं है लोगों की क्यों वो जो references होते हैं वो primary data है वो original references वो Sanskrit में है वो Pali में है वो Prakrit में है वो शार्दा में उनको जानने वाले लोग ही नहीं है और इसलिए किसी मार्क्सवादी साहित प्रकार लेखक की किताब पढ़कर आप कहते हैं कि यहाज़ा references यह बहुत बड़े अकेडमिशन देना उनको reference देता हूँ तो इस देश के अंदर पूरे एकेडमिक्स के अंदर एक ecosystem मन गया है references का narratives का and that narratives have become a popular discourse यह तोड़ना है तो हमको उसके लिए एक primary data generate करना पड़ेगा वो primary data को generate करना यह भी एक challenge है दुनिया की 80% पांडुलीपिया भारत में है वो सारी पांडुलीपिया manuscript mission के अंदर एक अत्र की जा सकती है पढ़ी नहीं जा सकती उसके पढ़ने वाले लोग कहां से आएंगे वो कौन पढ़ेगा उनको उनकी व्याक्षा कोन करेगा interpretation कोन करेगा इस देश के अंदर एक बहुत बड़ी चुनोती है वो एक ecosystem है दूसरा ecosystem है इस देश के अंदर नहीं दुनिया वर के अंदर academics, media और tech giants ये तीनों का एक तालमेल बन गया है कभी विश्विद्यालर में मैईशा सुर्जन्ती मनती थी उसका आसर बस्तर में नहीं होता था ये नियू में मन सकती थी एजराबा सेंटरल उन्यूश्टी में मन सकती थी अभी social media आ गया वो discourse जो selective places भी होते थे वो आज public discourse बन रहे है और ये जो सारे टेकजेंट्स हैं ये उनी को प्रमोट करते हैं जो हमारे उनके हित के अनुकूल है वो हमारे विचार के विपरीत है और इसके करण से हमारा जो academic discourse हम जो करते हैं हम जो काम करते हैं ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी चुनोती है पूरी दुनिया के अंदर आज के समय के अंदर आपके पास सत्य हो सकता है लेकिन सत्य का वहाग आज जो रित है वो रित असत्य की धारा के साथ है वो जो निरंतरता जो है ना वो जो गती है वो गती हमारे साथ नहीं है हमें इसका काट डुड़ना में इसका रास्ता निकालना है हमको इसके वारे में सोचना पड़ेगा academics, media and tech giants दुनिया के अंदर इसकी एक बड़ा चैलेंज है जिसको हमको पार पाना पड़ेगा और दुनिया की चार शक्तिया है जो पूरी दुनिया में अपनी credibility को खो चुकी है वो expose हो चुकी है, वो discredit हो चुकी है उन्होंनों जो विवस्ता दी दुनिया में किसी भी देश के अंदर वो सो साल भी चली नहीं है उनके बाद देने के लिए कुछ नहीं है दुनिया में माववाद आया दुनिया में माक्सवाद आया दुनिया के अंदर वेलफेर स्टेट के माडल आया है दुनिया के अंदर ये अंतराश्ट्रे संस्थाओं के माद्यम से हमको जो अबदेश देना चाहते है उनका जो निफ्रित्यों करने वाले पाइलेस दी, कालोनिय निजम दिया, लूट दी, नरसंहार किये, इसके अलबा कुछ नहीं किया, वो अपने देश के अंदर भी सो साल में ही डिस्क्रेडिट हो गये, किसी देश के अंदर वो चलने ही पाए, उन सब के लिए चुनोती हमारा विचार है, हमारे बास सक्ता की च करने सी, उसके बाद भी सारी दुनिया हमारे को सुविकार कर रही है, वो योग के पीसे जाना चाहती है, वो भारती जीवन पद्दती के पीसे जाना चाहती है, वो अध्यात्मों को सुविकार कर रही है, वो भारत के परियावरण के चिंतन को सुविकार कर रही है, उनको सब एकत रोकर एक साथ होकर उनका एक एको सिस्टम बन गया है जो हर परिसिती में इस भारतिय हिंदू इस देश के अंदर जो उपजा चिंतन है उस विमर्ष को कैसे रोका जा सके और इसलिए सारे दुनिया के अंदर काम करने वाले हैं चाह इसलामिस्टों चाह एको सिस्टम बन गया है इसाथ एकत रहा है वो भारत में जमीन पर ताकत नहीं है तो एकैडिमिक इंटिलेक्टर डिस्कोर्स में उनकी ताकत है दुनिया के अंदर अंतराश्चिय शिक्षा संस्थान या वहाँ के मीडिया संस्तान में उनकी ताकत है वो उसका उपयोग वहाँ करते हैं उसका अनुपवाँ हम सब को आ रहा है और इसलिए इस देश के अंदर हम यह जो परिवर्तन लाना चाहते हैं इस परिवर्तन लाने की जब इच्छा लेकर हम काम करना प्रारंब कर रहे हैं तो यह तीन चुनोतियों को हमको विजय प्राप्त करनी होगी आने वाले पक्चिस वर्षों के अंदर अकादमिक जगत की जो चुनोति है जिसको मैंने कहा दे हैव क्रिएटिड देरोन रेफरेंसिज समाथ का वो एक आज स्विकारे एक विमर्ष उनका बना होगा है जिनको हम मुकाबला करने जा रहे हैं उनके पास एक ताकत है वो ताकत वो एकडेमिक्स में मीडिया में टेक जैंट्स की सपोर्ट उनके पास है दुनिया की जो सब शक्तिया है वो सारी के सारी शक्तिया वो जो सारे गलोबल कैपिटलिस फोर्सिज जो राष्टर भाव को इस भारत के राष्टर के चेतना को एक दुनिया के लिए बड़ा खतरा मानते हैं इसलिए कभी-कभी उसको वो majoritarian कभी-कभी anti-minority कभी-कभी वो और anti-pluralism तरह-तरह के वो विशेष्णों से करके हमारे ही मन के अंदर ब्रह्म कहजा करने का प्रयास करते हैं ये सारी की सारी शक्तिया मिलकर इनकी चुनोती को हमको पार करना है और इस सारे के लिए हम सब लोगों को अपने सिद्धता बढ़ाने होगी